So hey guys and welcome to another video of my channel. और सुपर हीरो वर्ल्ड की one of the most coolest और सबसे badass super power healing factor और रीजनरेशन, यानी कि Deadpool या फिर Wolverine की तरह आप कहीं पे गिर जाओ, आप कट जाओ, जल जाओ, आपको कुछ हो ही नहीं सकता, लाइफ में कोई लोड ही नहीं है। तो क्या ये चीज रियल लाइफ में पॉसिबल है? क्या साइंटिफिकली ये चीज हो सकती है? इसी बात को आज के वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। इंट्रो में ज्यादा ज्ञान नहीं पेलते हैं और without wasting any more time चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Can I be your superhero? Superhero.
तो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि अगर आपको Deadpool जैसी पावर्स चाहिए कि आपके वुंड्स यानी कि घाव भर जाए, आपके कटे हुए ऑर्गन्स वापस से रीग्रो हो जाए और आपको कोई डिसीज भी ना हो, यानी कि आपको कभी बुखार या फिर कोई और बीमारी ना हो, तो ये सारी चीज़ें आपके जीन्स के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे कि कुछ टाइप के जीन्स आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को डिफाइन करता है, जैसे कि कुछ लोग जल्दी बीमार पड़ते हैं, कुछ लोग बीमार नहीं पड़ते, तो ये सारी चीज़ें उनके जेनेटिक्स पे डिपेंड करती है। और अगर आप इन जीन्स को म्यूटेट कर पाए, उसमें चेंजेस कर पाए, उसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर पाए, जो कि फ्यूचर में शायद पॉसिबल हो पाएगा साइंस के थ्रू, तो आप अपनी इम्यूनिटी को कंट्रोल कर सकते हैं थोड़ा बहुत, यानी कि आप जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे या फिर डिसीजेस आपको इफेक्ट नहीं कर पाएगी। हाँ, ये चीज़ हो सकती है। पर अगर मैं आऊँ दूसरे पॉइंट के ऊपर जो कि है घाव भरने वाला या फिर ऑर्गन्स को रीग्रो करने वाला रीजनरेशन का पार्ट, तो वो चीज़ और कॉम्प्लेक्स है। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आखिरकार घाव भरते कैसे है। तो अगर आपकी बॉडी के ऊपर कोई घाव लगता है तो उसके आसपास के जो और सेल्स होते हैं, कोश, वो आपस में डिवाइड होते हैं, जिसे सेल डिवीजन कहते हैं, यानी कि एक में से दो बनते हैं और इस तरीके से सेल डिवाइड हो हो के उस पूरी जगह को फिल करते हैं और ऐसे आपके घाव भरते हैं। हाँ, ये चीज़ मैं सिंपली कह रहा हूँ, चीज़ें थोड़ी और कॉम्प्लेक्स होती है, बट सिंपली आप इसे ऐसे समझने की कोशिश करो कि एक छोटा बच्चा भी होता है, जैसे जैसे वो बड़ा होता है उसकी बॉडी बड़ी होती है, ये सारी चीज़ें सेल डिवीजन के थ्रू ही होती है, यानी कि एक कोश में से दो कोश बनते हैं। अब यहाँ पे सेल डिवीजन की जो प्रोसेस है उसे प्रोटोऑन्को नाम के जीन्स कंट्रोल करता है, यानी कि यही वो जीन्स है जो कि डिफाइन करता है कि कितने नए सेल्स रीग्रो होंगे, कितने सेल्स डिवाइड होने चाहिए, कितनी तादाद में सेल्स बनने चाहिए। पर आप ये सोचो कि अगर ये सेल्स ऐसे ग्रो ही होते रहे तो वो काफी सारे मात्रा में हो जाएंगे, यानी कि अनइवन फॉर्म में ग्रो होंगे, अनइवन तादाद में ग्रो होंगे, और इसकी वजह से तो बेनिफिट होने के अलावा काफी सारी बॉडी की जो फंक्शनलिटीज है उसमें प्रॉब्लम्स आने लगेगी। और इसी चीज को हम कैंसर कहते हैं, यानी कि अनइवन ग्रो हो रहे सेल्स इन फंक्शनलिटीज को रोकते हैं और धीरे-धीरे बॉडी फंक्शन नहीं कर पाती, यही चीज कैंसर है।
और इसी चीज को रोकने के लिए एक और जीन्स होता है जिन्हें ट्यूमर सप्रेशन जीन्स कहा जाता है, जो कि ये डिसाइड करते हैं कि आखिरकार इतनी ही लिमिट तक ये सेल्स बनने चाहिए। तो इन दोनों जीन्स के कॉम्बिनेशन से ही आपकी बॉडी काम करती है और इवन आपका Healing Factor भी काम करता है। तो समहाउ अगर आप इन दोनों जीन्स के फंक्शन को कंट्रोल कर पाओ, यानी कि आप डिसाइड कर पाओ कि आपको कब सेल्स को रिग्रो करना है और कब रुक जाना है, तो आप अपने Healing Factor और रीजनरेशन को एक्टिवेट कर सकते हो। हाँ, और ये चीज़ पॉसिबल है क्योंकि सैलेमेंडर प्रजाति का एक जीव है जो कि इस चीज़ को कर पाता है, जो कि अपने सारे बॉडी पार्ट्स को कटने पे रिग्रो कर सकता है, उसके ऊपर कोई डिसीज का असर भी नहीं होता। पर हाँ, एक ह्यूमन को ऐसे म्यूटेट करना मेरे हिसाब से बहुत डिफिकल्ट होगा। तो हाँ, इतना देख के तो आप लोग लग रहा होगा कि Deadpool जैसा Healing Factor और रीजनरेशन अचीव किया जा सकता है, पर मेरे हिसाब से ये पॉसिबल नहीं है। क्यों, मैं आगे समझाता हूं। देखो, सबसे पहले तो इस चीज को अचीव करना ही एक नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल टास्क है। कॉमिक्स में जब स्क्रल्स ने Deadpool की पावर को कॉपी करने की कोशिश की थी, तो क्योंकि उन स्क्रल्स को कैंसर नहीं था, वो अनइवन फॉर्म में ग्रो होने लगे और लिटरली फट गए। तो ये चीज तो कॉम्प्लिकेटेड है ही, इसके अलावा एक और ट्विस्ट है। तो आप ये सोचो कि एक बच्चे के बारे में बचपन से ही ऐसा कहा जाता है कि उसे एक अच्छा न्यूट्रिशन मिलना चाहिए, रेगुलरली फूड मिलना चाहिए, ताकि वो माल न्यूट्रिशन यानी कि कुपोषित ना बने और उसका हेल्दी ग्रोथ हो। तो एक बच्चा बचपन से इतना सारा न्यूट्रिशन कंज्यूम करता है तब जाके उसकी बॉडी का हेल्दी ग्रोथ होता है। अगर आपको थोड़ी सी भी चोट लगी हो, अगर आपको एक भी वुंड हो, तो डॉक्टर्स आपको ये कहेंगे कि आपको अच्छा खाना चा-, खाना चाहिए, आपको एग्स खाने चाहिए, आपको अच्छे डेयरी प्रोडक्ट्स खाने चाहिए। तो आपको एक छोटे से घाव को भी हील करने के लिए काफ़ी खाना खाना पड़ेगा। मतलब अगर आपका पैर कट चुका है जिसका वेट अप्रोक्सीमेटली 10 किलोग्राम है Deadpool की तरह, तो उस 10 किलोग्राम के बॉडी पार्ट को वापस ग्रो करने के लिए आपको इतनी सारी न्यूट्रिशनल नीड्स होगी कि आपको कहीं सारा किलो खाना खाना पड़ेगा, यानी कि आपको अंधा खाना खाना पड़ेगा, तब आपकी बॉडी इतनी एनर्जी ला पाएगी कि वो उस चीज को रिग्रो कर सके, वो भी तब कि उसे उसे रिग्रो करना आता हो। यानी कि जैसे हमें Deadpool की मूवी में दिखाया जाता है ना कि जगरनॉट उसे बीच में से चीर देता है, उसके बाद उसके पैर वापस से रिग्रो हो जाता है बिना किसी नीड के, ये इम्पॉसिबल है क्योंकि ये एनर्जी कंजर्वेशन के खिलाफ है। आप ऐसा कर ही नहीं सकते। अगर ऐसा होता तो कुछ मुर्गियों को Deadpool की पावर्स दी जाती और फिर उन्हें आधा काट काट के गरीबों में बांट दिया जाता, <laughs> पूरे वर्ल्ड की खाने की प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाती। तो ये चीज समझ लो कि यहाँ पे एनर्जी भी बहुत बड़ा फैक्टर है और बिना कुछ खाए पिए इस तरीके से हील होना पॉसिबल ही नहीं। और इसी पॉइंट पे मुझे Healing Factor ज्यादा लॉजिकल लगता है रीजनरेशन से, यानी कि Wolverine की पावर Deadpool से ज्यादा लॉजिकल है। कैसे? तो एक बार कॉमिक्स में ऐसा हुआ था कि हल्क ने Wolverine को बीच में से चीर दिया था, बिल्कुल जैसे जगरनॉट ने Deadpool को चीरा था, और Wolverine की आधी बॉडी को फेंक दिया था, तो Wolverine को उस घायल हालत में छह किलोमीटर जाना पड़ा अपने हाथों का यूज करके, अपने लेग्स को ढूंढना पड़ा और फिर उसने अपने लेग्स को वापस से अटैच किया और धीरे धीरे हील हुआ। यानी कि बिल्कुल इस तरीके से नहीं कि बिना किसी नीड के आप पूरे के पूरे ऑर्गन को रीग्रो कर रहे हो, बल्कि उसने सिर्फ अपने आप को हील किया जो कि कंपेरेटिवली कम एनर्जी कंज्यूम करता है। इसके अलावा भी कई सारी चीजें हैं जो कि Healing Factor के थ्रू पॉसिबल नहीं, जैसे कि आपकी मेमोरी का या फिर आपके ब्रेन फंक्शंस का हील होना। आपने सुना होगा कि कई बार लोगों को जब हार्ट अटैक आता है तब उनका दिमाग कुछ ही सेकंड्स के लिए फंक्शन करना बंद करता है और फिर वापस से कभी शुरू नहीं कर पाता। इस चीज को कई बार लोग ब्रेन डेड भी बोलते हैं। आपने ये किस्से सुने होंगे कि लोगों के गिरने के बाद उनका मेमोरी लॉस हो जाता है, या फिर आपने ये भी सुना होगा कि अगर कोई शुगर का या फिर प्रेशर का मरीज हो, उसके कुछ वेन्स सूख जाते हैं जिसकी वजह से उनके ब्रेन्स के कुछ पार्ट हमेशा के लिए काम करना बंद कर देते हैं। क्योंकि जो ब्रेन का सिस्टम होता है वहां पे जो न्यूरल नेटवर्क्स होता है वो काफी कॉम्प्लेक्स होता है, वहां पे कुछ इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेसेस होती है जो कि मेमोरी को स्टोर करती है, और अगर एक सेकंड के लिए भी इन प्रोसेसेस को रोका जाए तो उन्हें वापस कभी नहीं बनाया जा सकता। यानी कि आसान भाषा में कहूं तो आपकी मेमोरी कोई सेल नहीं है जिसे वापस से रीग्रो किया जा सके, और इसीलिए मेमोरी के लॉस हो जाने के बाद इस चीज को वापस लाना पॉसिबल नहीं। और थोड़ी सेकंड के लिए भी ब्रेन को ब्लड ना मिले तो वो वापस कभी फंक्शन नहीं करेगा, जैसे कि ब्रेन डेड की कंडीशन में होता है। तो जितना ब्लड लॉस Wolverine या फिर Deadpool का होता है उनकी फाइट्स के दौरान, उनका ब्रेन फंक्शन करना बंद कर देगा और वापस से कभी उनकी मेमोरी या फिर वो फंक्शनलिटीज वापस नहीं आएगी। बेसिकली वो लोग हैंडीकैप हो जाएंगे। एक फैक्टर ये भी है कि यहाँ पे कैरेक्टर्स वापस हील तो हो जाता है, वापस रीजनरेट हो जाता है, पर उन्हें दर्द होना तो बंद नहीं हुआ ना। मतलब अगर आपका एक नाखून भी टूटे तो आप सोचो कितना दर्द होता है। तो अगर इन कैरेक्टर्स के हाथ कट रहे हैं, उंगलियां कट रही है, पैर कट रहे हैं, I can't even imagine उन्हें कितना दर्द होता होगा। और I am sure कि अगर ऐसा रियल लाइफ में हुआ तो वो पागल ही हो जाएंगे। तो कुल मिला के मेरा ये मानना है कि Deadpool या फिर Wolverine जैसे कैरेक्टर्स का रियल लाइफ में एग्जिस्ट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। आपको इस वीडियो को देख के क्या लगता है या फिर इस टॉपिक पे आपके क्या थॉट्स हैं नीचे कमेंट्स में मुझे जरूर बताना। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।